हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम IGNOU के बुक के रिगार्डिंग में बात करने वाले हैं। अभी जो पूरा टाइम पीरियड चल रहा है वो New Admission, फ्रेश Admission का चल रहा है। नए नए स्टूडेंट्स IGNOU के अंदर में Admission ले रहे हैं और इन सभी स्टूडेंट्स की आईडी मिल गई, ठीक है, इनरोलमेंट नंबर मिल गया। अब सभी बच्चों के मन में क्वेश्चन ये है कि मैंने बुक के लिए पेमेंट किया था तो हमारी बुक कब तक आएगी, क्योंकि मुझे आगे अपनी स्टडी स्टार्ट करनी है। तो नॉर्मली IGNOU का जो बुक आने में डेढ़ से दो महीने का टाइम लग जाता है, ठीक है। आपके घर पे भी होम डिलीवरी करवाई जाती है और अगर नहीं करवाई जा रही है तो आपके पास मैसेज आएगा कि आप अपने जो बुक सेंटर है आपके IGNOU का, आपके आसपास के एरिया में जहाँ पे पड़ता है, वहाँ से आप जाके ला सकते हैं। तो ये प्रोसेस रहता है। तो ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि Admission के दो ढाई महीने लग जाते हैं। Admission के बाद दो ढाई महीने बाद ही आपका बुक आता है। तो सजेशन ये रहेगा सभी स्टूडेंट्स के लिए कि अपने बुक का वेट ना, ना करें। अगर आपकी बुक अभी तक नहीं आई है तो आप सॉफ्ट कॉपी से पढ़ सकते हैं। IGNOU का ई ज्ञान कोष करके वेबसाइट है, ठीक है, उस पर जाइए, अपनी बुक डाउनलोड कीजिए, उसको पढ़ सकते हैं। और जो होम डिलीवरी वाली बुक होती है, जब वहाँ से डिलीवरी के लिए निकलेगी तब आपको एक ट्रैकिंग नंबर मिल जाएगा, आप उसको ट्रैक कर सकते हो कि आपकी बुक कहाँ है, कैसे आ रही है, ठीक है, उसको ट्रैक कर सकते हो। और दूसरी चीज़ ये रहती है कि अगर आपके पास मैसेज आया है कि आपको बुक लेकर आना है, ठीक है, तो आपका आसपास में, आपके घर के आसपास में जहाँ पे भी बुक सेंटर होगा, जहाँ पर बुक रखी गई है IGNOU की, तो वहाँ पे डायरेक्टली जाकर वहाँ से अपनी बुक लेकर आ सकते हैं। अगर मैं थोड़ा सा आपको इसी वीडियो के अंदर में ई ज्ञान कोष के बारे में बता दूँ तो डायरेक्टली आपको गूगल पे सर्च करना है ई ज्ञान कोष करके। ई ज्ञान कोष करके इस तरह का वेबसाइट आ जाएगा, जहाँ पे सर्च इंजन करके ये है, आपका जो भी आपकी बुक है, जैसे मान लो मेरी मेरे पास Ma History है और Ma History का बुक है M H I zero one, M H I zero two, जो भी बुक नंबर है, जो कोड नंबर है उसका, वहाँ पे जैसे ही सर्च करोगे तो उसका पीडीएफ नीचे आ जाएगा, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर में, ठीक है। आपको जिसमें प्रेफर करते हो, जो भी आपका लैंग्वेज है, आप उसके अंदर में डाउनलोड करके वहाँ से आप स्टडी कर सकते हो। आप अपनी बुक का वेट मत कीजिए, क्योंकि जब बुक का वेट करोगे तो बहुत ज़्यादा टाइम आपका बर्बाद हो जाएगा, ठीक है, और आगे आपको syllabus कवर करने में प्रॉब्लम होने वाली है। तो नॉर्मल सा ये सभी स्टूडेंट्स के लिए अपडेट है और सजेशन भी है मेरी तरफ से। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. और भी इस तरह के अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। The E Nub को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Bye bye, take care.